Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो है मंडे के दिन का और शाम का टाइम है और इस वक्त मैं यहाँ पर कुछ तैयारियाँ करने के लिए बैठी थी। शाम के लगभग अभी छः बजे हुए हैं और हस्बैंड आ चुके थे तो हमने चाय वगैरह पी ली थी और शाम के जो छोटे मोटे काम होते हैं ना वो सब हो चुके थे। बस सारे काम ख़त्म करने के बाद मैं बैठ गई थी थोड़ी सी रात के खाने की तैयारियाँ करने के लिए और आज मैं स्पेशल कुछ बनाने वाली हूँ जो आप सभी के साथ में शेयर करूँगी। तो आज रात के खाने में बनने वाला है ढाबा स्टाइल matar paneer और साथ में tandoori roti. तो यहाँ पे बस मैं बैठे बैठे कुछ बातें कर रही थी हस्बैंड से और अपना जो सब्ज़ी का जो भी लगता है सब्ज़ी में मतलब मसाले वगैरह जो भी काटने होते हैं ना और पनीर को काटना था तो वही सारा कुछ मैं ले आकर के यहाँ पे बैठी थी और बस बातें कर रही थी और साथ में मेरे हाथ भी चल रहे थे। बातें करते करते जब आप कोई काम करते हो ना तो बिल्कुल भी पता नहीं चलता। तो बस यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें कट कर ली हैं जो भी मसाले वगैरह मुझे रेडी करने थे और पनीर भी कट कर लिया था मैंने और पनीर को मैंने रख दिया है फ्राई करने के लिए। जब तक ये फ्राई हो जाएंगे तब तक मैं अपने बाकी के दूसरे काम कर लेती हूँ। तो आज मुझे बनाना है tandoori roti. तो चलिए पहले देख लेते हैं tandoori roti बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है। तो यहाँ पे मैंने आटा ले लिया है, सिंपल वाला आटा है गेहूं का, और आप चाहें तो मैदा भी ले सकते हैं या फिर आधा मैदा और आधा आटा मिला करके भी आप ले सकते हैं। तो मैंने तो सिर्फ आटा ही लिया है, इसमें एक से डेढ़ चम्मच मैंने चीनी ऐड कर दी है और थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है। आधा चम्मच के लगभग इसमें बेकिंग पाउडर ऐड कर दिया है मैंने, आप चाहें तो बेकिंग सोडा भी ले सकते हैं। साथ में मैंने आधा कप के लगभग दही ऐड कर दिया है, ये घर का जमा हुआ दही था ताज़ा, तो आधा कप दही ऐड कर दिया है और दो से तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल भी ऐड कर दिया है। बस इतनी ही चीज़ें इसमें मिलानी है और इसके बाद मैंने इन सबको अच्छे से हाथ से मिक्स कर लिया है। जब ये आटे में अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हमको लेना है गरम पानी और गरम पानी से हम ये आटा गूँथेंगे। तो आटा हमें सॉफ्ट गूँथना है, जैसे हम नॉर्मल रोटियां बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से सॉफ्ट वाला आटा गूँथ कर रख देना है। और tandoori roti बनाने के लिए हमें इस आटे को लगभग आधे घंटे तक के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देना है ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए और फूल जाए। तो इसीलिए मैंने सबसे पहले आटा गूँथा है और आटा गूँथ करके मैंने रख दिया है साइड में। जब तक मैं आ, matar paneer बनाऊंगी तब तक ये आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने matar paneer बनाने के लिए कुछ मसाले तैयार किए हैं।
काटे हैं, जिसमें कि दो प्याज है और तीन टमाटर, आठ से दस कली लहसुन की, तीन हरी मिर्च है और बस इन सभी चीज़ों को एक चम्मच तेल गरम करके और एक चम्मच उसमें जीरा ऐड करेंगे और ये सारी चीज़ें इस पर ऐड कर देंगे। पहले हम प्याज को डालेंगे और लहसुन और हरी मिर्च को थोड़ा सा इसको ऐसे ही भून लेंगे और बस जल्दी से फिर इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। और टमाटर ऐड करने के बाद इसमें बहुत थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, साथ में ही बहुत थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे ताकि ये जो टमाटर हैं और प्याज वगैरह जितना भी है सब कुछ अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और ये जल्दी पक जाए। बस दो मिनट लगे थे इस मसाले को रेडी करने में। जैसे ही सारी चीज़ें सॉफ्ट हो गई थी ना, उसके बाद मैंने उसको निकाल करके रख दिया था ठंडा होने के लिए। और जब वो ठंडा हो जाएगा तो उसमें मैंने थोड़ा सा अदरक डाल दिया था और साथ में matar paneer, सुहाना matar paneer मसाला एक पैकेट का डाल दिया था और उसको पीस लिया है मिक्सी में बारीक। और अब यहाँ पे कढ़ाई में मैंने फिर से ऑयल ले लिया है और ऑयल को गर्म होने के बाद उसमें एक चम्मच जीरा ऐड किया है। इसके बाद उसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे आधा चम्मच और फिर यही मसाला जो हमने पीस करके रखा हुआ था अभी, उस मसाले को हम इस पर ऐड कर देंगे और बस इसको तेज़ आंच में भून लेंगे बहुत अच्छे से। साथ में मैंने इसमें नमक भी डाल दिया है अभी ही, तो नमक क्या अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है और मसाला जब तक भुनेगा तब तक नमक भी इस पर ऐड कर देंगे तो ये अच्छे से मिक्स हो जाता है। और जैसे ही आप देखेंगे कि मसाले से ऑयल अलग होने लगा है, इसके बाद इसमें हम डाल देंगे मटर। तो ये मटर मैंने कच्चे ही लिए थे, ना मैंने इसको बॉईल किया था और ना ही भून करके रखा था। ये कच्चे ही मटर हैं जो मैं, जो अभी ताज़े आ रहे हैं ना वही वाले। और मटर को मैंने बस एक मिनट के लिए भून लिया है। उसके बाद फिर इसमें मैंने गर्म पानी ऐड कर दिया है और गर्म पानी ऐड करने के बाद जितना पानी हमें चाहिए उतना ही मैंने इसमें डाला है। और फिर जैसे ही पानी डाल दिया था उसके बाद फिर इसमें पनीर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे पनीर भी ऐड कर दिया है मैंने। और ये सब्ज़ी वैसे भी पहले से ही पकी थी, मतलब इसके मसाले जो थे वो पहले से ही पके थे और गर्म पानी डालने के बाद भी ये जल्दी ही बॉईल होने लगा था। तो साथ ही साथ मैंने थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर दिया है और इसके बाद हम इसको अब ज़्यादा देर तक नहीं पकाएंगे। सब्ज़ी हमारी बन कर के रेडी हो गई है और बहुत जल्दी, बहुत झटपट बनती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है इस तरीके से matar paneer की सब्ज़ी। और आप देख सकते हैं इसके जो हरे हरे मटर है ना, कितने मीठे लग रहे हैं देखने में ही। ज़्यादातर क्या होता है, मटर का जो कलर है वो भी चेंज हो जाता है और वो सख्त भी हो जाते हैं, मतलब कड़े कड़े से हो जाते हैं। तो इस तरीके से अगर आप बनाएंगे ना तो मटर बहुत सॉफ्ट रहेंगे और आपकी matar paneer की सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनेगी।
तो चलिए सब्ज़ी हमारी बन गई है। इसके बाद अब हम बनाएंगे रोटियां। तो मैं, जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि आज मैं tandoori roti बनाने वाली हूँ घर पर। तो देखिए ये आटा मैंने चेक किया तो आटा काफ़ी अच्छा सॉफ्ट हो गया था। फिर मैंने एक बार इसको अच्छे से थोड़ा सा गूंथ लिया है, चारों तरफ से मिक्स कर लिया है। और एक बड़ी सी लोई ली है मैंने, जैसे हम रोटी बनाते हैं ना उससे थोड़ी सी बड़ी लोई लेना है और उसके चारों तरफ सूखा आटा लगा लेना है। और सूखा आटा लगाने के बाद इस तरीके से हम इसको बेल लेंगे। तो जितना बड़ा ये बेल जाए, जितना, जितनी बड़ी आप लोई लेंगे उस हिसाब से ये बेलना है। बस याद रहे कि जितनी पतली हम रोटियां से बेलते हैं ना उतना पतला नहीं होना चाहिए, रोटी से थोड़ा सा ये मोटा ही बेला जाता है। तो बस यहाँ पे मैंने बेल दिया है और बेलने के बाद देखिए यहाँ पे हमने लिया है थोड़ा सा मगरैल, कलौंजी सीड जिसको बोलते हैं, और बारीक कटा हुआ लहसुन। तो मैं गार्लिक वाला बना रही हूँ, इसलिए मैंने लहसुन को बहुत बारीक बारीक काट लिया है। तो लहसुन को ना एकदम पेस्ट भी नहीं बनाना है, मतलब बारीक बारीक काट करके ही लेना है। तो बस इन दोनों चीज़ों को मैंने ऊपर से थोड़ा थोड़ा चारों तरफ से डाल दिया है, बहुत थोड़ा थोड़ा, और फिर बेलन से थोड़ा सा प्रेस कर दिया है ताकि ये सारी चीज़ें रोटी में, आटे में चिपक जाए। फिर मैंने उसके अपोजिट साइड में पानी लगा दिया है और पानी बहुत अच्छे से लगाया है मैंने, थोड़ा सा ज़्यादा ही लगाया है ताकि रोटियां, जो हमारी रोटी है ना वो चिपक जाए तवे में और बहुत बढ़िया tandoori roti बने। तो आपको ये लोहे के तवे में ही बनाना है। अगर आप नॉन स्टिक तवा यूज़ कर रहे हैं ना तो ये tandoori roti आपकी इस तरीके से बिल्कुल भी नहीं बनेगी। तो देखिए यहाँ पर जैसे ही थोड़ी देर के बाद रोटियों में बबल्स आ गए थे, मैंने गरम तवे में ही रोटी डाली थी और जैसे ही थोड़े से बबल्स आ गए थे तो मैंने इसको पलट करके इस तरीके से सेक लिया है। और रोटियों को इसी तरीके से सेकना है, तवे में चिपकी हुई। फिर जैसे ही थोड़ी सी रोटियां सिक जाएंगी इसके बाद हम इसको आराम से चिमटे की हेल्प से या फिर जिससे हम डोसा बनाते हैं वो वाले चम्मच से इसको आराम से पलट लेंगे। और अगर आपको लग रहा है कि ये थोड़ी सी भी कच्ची है तो बहुत धीमी आंच करके और फिर इसको हम इस तरीके से दोनों ओर से सेक लेंगे। तो देखिए हमारी जो tandoori roti है ना वो बन कर के रेडी हो गई है। और सच बता रहे हैं ना, घर में सबको इतना ज़्यादा पसंद आया आज का ये tandoori roti और matar paneer कि सब लोग Restaurant का खाना भूल गए हैं। और बच्चे तो इतनी ज़्यादा तारीफ़ कर रहे थे कि बोल रहे थे मम्मा ये तो बाहर से भी ज़्यादा टेस्टी बना है। और गर्मा गर्म tandoori roti में मैंने लगा दिया है देसी घी, जो कि बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा।
और बस प्लेट लग गई है, मैं ये सर्व करूँगी और सबको मैंने बैठा दिया है खाना खाने के लिए। और गर्मा गर्म मैं एक एक करके रोटियाँ सेकती जा रही थी और सबको गर्मा गर्म सर्व करती जा रही थी। तो बहुत ही टेस्टी आज का खाना बना था रात का, मतलब हस्बैंड भी बहुत तारीफ़ किए और बच्चे तो बहुत ज़्यादा ही तारीफ़ कर रहे थे कि मम्मा ये ना Restaurant से भी ज़्यादा अच्छा बना है और आप ना ऐसे ही बनाया करो, अब हम बाहर नहीं जाएंगे खाना खाने के लिए जब भी कभी इस तरीके का खाना खाने का मन होगा। तो चलिए अब तो सबका हो गया है खाना, मैंने सबको गर्मा गर्म रोटियां खिला दी हैं और इसके बाद फिर मैं खुद के लिए सेक करके रख लूँगी एक साथ ही, इसके बाद फिर मैं बैठूँगी। और इन तंदूरी रोटियों को सेकने में ना थोड़ा सा टाइम लग रहा था क्योंकि ये मीडियम आंच पर सेक रही थी और अगर आप तेज़ आंच पे सेकेंगे ना तो ये बाहर से जल जाएगी और अंदर में कच्ची रह जाएगी क्योंकि ये थोड़ी सी मोटी बनाई जाती है। तो इसलिए मैं इसको मीडियम आंच पर सेक रही थी और बस यही करते करते थोड़ा सा मुझे ज़्यादा टाइम लग रहा था, लेकिन मैंने सबको खिला दिया है और मैंने प्रॉमिस किया कि मैं सबको खिला दूँगी, उसके बाद ही मैं खाऊँगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने अपने लिए भी सेक करके रख ली हैं। वैसे मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा बना करके रखी थी कि हो सकता है मैं, मुझे बहुत अच्छा लगे तो मैं ज़्यादा खा जाऊँगी। तो यहाँ पे देखिए रोटियाँ सेक गई हैं, तंदूरी रोटियाँ, और ये देखने में जितनी अच्छी लग रही ना वो खाने में भी इतनी ही ज़्यादा टेस्टी लग रही थी। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा हरा धनिया काट करके और वो भी ऐड कर सकते हैं, जैसे मैंने इस पे कलौंजी दाना ऐड किया है, तो देखने में भी और भी अच्छा लगेगा और खाने में तो ये टेस्टी है ही। तो बस रात हो गई है और हमारा जो डिनर का काम था वो हो चुका था। मैंने भी खाना खा लिया था रात का और ये सारा काम हमारा जल्दी ही हो जाता है। लगभग आठ बजे तक हमारा डिनर हो जाता है। इसके बाद मैं फटाफट से अपने सारे जितने भी मेरे रात के काम होते हैं ना वो सब मैं ख़त्म कर लेती हूँ। तो सबसे पहले तो मैं किचन को क्लीन कर लेती हूँ, इसके बाद ही सारे बर्तन साफ़ करती हूँ, क्योंकि जब मैं बर्तन साफ़ कर रही होती हूँ ना उस टाइम पे मेरे हाथ पैर एकदम से काम के लायक नहीं रह जाते, मतलब बहुत ज़्यादा ठंड है ना तो हाथ पैर सुन्न से पड़ जाते हैं और फिर बर्तनों को धुलने के बाद फिर कोई भी काम करने की हिम्मत नहीं होती। तो इसलिए मैं किचन प्लेटफॉर्म को पहले क्लीन कर लेती हूँ और बर्तनों को मैंने रख दिया है बाहर में और फिर सारे बर्तन धुल लेती हूँ। तो जब तक मैं किचन को क्लीन करती हूँ ना तब तक मैं, मैंने रख दिया था बाल्टी में पानी गर्म होने के लिए, तो वही गर्म पानी लेकर के फिर मैं बैठ गई हूँ सारे बर्तन धुलने के लिए। और बर्तन ना कभी-कभी इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि समझ में नहीं आता कि कौन से बर्तन धुलें कौन से रख दें, मतलब फिर ऐसा लगता है कि घर के जितने भी बर्तन हैं ना वो सारे गंदे हो चुके हैं।
जबकि ऐसा नहीं है, बर्तन उतने ही रहते हैं, फिर भी कभी-कभी ज़्यादा हो जाता है। और आज जो मौसम है ना वो अभी से ही काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक हो रहा है। मुझे ना बाहर में बहुत ज़्यादा कोहरा समझ में आ रहा था। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि शाम के टाइम पे कोहरा बहुत ज़्यादा शुरू हो जाता है कोहरा पड़ना, और आज भी वही हाल है। मैं बाहर देख रही थी तो बाहर काफ़ी ज़्यादा धुआं धुआं सा समझ में आ रहा था। और बस यहाँ पे मैं जल्दी से बर्तनों को धुल लूँगी। और बच्चे मेरा इंतज़ार कर रहे होते हैं, जब भी मैं काम करती रहती हूँ ना तो मेरी बेटी और मेरा बेटा, मेरा <laughs> मतलब दोनों लोग इंतज़ार करते रहते हैं कि मम्मी जल्दी से काम ख़त्म कर लीजिए अपना टाइम से। और वो मुझे बोलते भी रहते हैं कि मम्मा आपको लेट हो रहा है, आप जल्दी जल्दी अपना सारा काम ख़त्म कर लीजिए वरना फिर आपको ठंड लगेगी बहुत ज़्यादा। तो वही बस मैं भी लग गई हूँ सारे काम ख़त्म करने में। और बर्तनों का काम तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि फिर जैसे सुबह होगी, सुबह का जैसे मैं सारा काम करूँगी तो बर्तनों की ज़रूरत पड़ती है, तो इसलिए फिर ये सारे काम ज़रूरी हो जाते हैं रात में करने के लिए। और बस यहाँ पर थोड़ी सी सफाई भी मुझे करनी होगी क्योंकि ये जो टोकरी रखी होती है ना बर्तन की, उसके बाद वहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी भर जाता है। तो मैं फिर ऐसे ही पोछे से, हाथ से ही और पूरे किचन में से थोड़ा सा घुमा देती हूँ पोछा, तो किचन भी साफ़ हो जाता है, साथ के साथ ये पानी भी मैं क्लीन कर लूँगी। और इसके बाद बालकनी को अच्छे से साफ़ करना मैं कभी नहीं भूलती, हमेशा ही बालकनी को मैं अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ क्योंकि उसमें अगर थोड़ा सा भी जूठा रह जा, जाता है ना तो फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, चूहे वगैरह आ जाते हैं। और बस सारा काम हो चुका है, बर्तनों को रख दिया मैंने, दरवाजे वगैरह मैं बंद कर दूँगी। और सुबह के लिए मैंने एक बाल्टी पानी भी रख दिया है ताकि मुझे उठ करके बस बटन ऑन करना पड़े। तो सुबह की तैयारी हो गई है और मैं अब आ गई हूँ बालों को सुलझाने के लिए। और मेरे बालों को लेकर के ना बहुत कमेंट आ रहे हैं कि आप अप-, अपने बालों के बारे में बताइए, अपने hair care routine के बारे में बताइए, क्योंकि आपके हेयर काफ़ी ज़्यादा सिल्की हैं। तो ये बात सही है, मेरे हेयर बहुत ज़्यादा सिल्की हैं और मैं इस टाइम पे अभी क्या यूज़ कर रही हूँ वो मैं आपको बता रही हूँ। तो अभी अभी मैंने जो आपको ऑयल दिखाया है, ये ऑयल मैंने घर पर ही तैयार किया है। और इस ऑयल में जितनी भी चीज़ें मैंने मिलाई हैं, जो भी मैंने मिला करके इसमें बनाया है, वो सारी बालों के लिए वरदान है। तो आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग देख लीजिएगा मैंने इस ऑयल को किस तरीके से तैयार किया है। उस वीडियो का लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप लोग देख लीजिएगा। और ये ऑयल आप भी घर पर बना करके और अपने बालों में लगा सकते हैं। तो अभी जैसे विंटर का सीज़न है तो इस टाइम पे मैं अपने बालों में कुछ भी नहीं अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि ठंड का टाइम है। अगर बालों में कुछ भी अप्लाई करो तो नुकसान हो जाता है, सर्दी जुकाम हो जाता है।
तो इसलिए मैंने ये ऑयल रेडी किया है और इस टाइम पे मैं सिर्फ़ और सिर्फ यही ऑयल यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैं आप सभी को बता रही हूँ। और आप लोग के काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि आप अपना hair care routine बताइए, तो फ़िलहाल विंटर में मैं यही सिर्फ़ और सिर्फ यही ऑयल यूज़ कर रही हूँ, बाकी इसके अलावा मैं कुछ भी नहीं यूज़ कर रही हूँ। तो इस ऑयल को मैं हफ्ते में तीन बार लगाती हूँ रात में सोने के टाइम पे, और एक दिन के लिए मैं इसको छोड़ देती हूँ और फिर मैं अगले दिन शैम्पू कर लेती हूँ। बस यही है मेरा इस टाइम का रूटीन। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे और ये ऑयल यूज़ करके आप लोग ज़रूर बताइएगा इसका फीडबैक। वैसे मुझे तो इसके फ़ायदे मिल रहे हैं काफ़ी ज़्यादा। मैंने अभी अभी स्टार्ट किया है लगभग एक महीना पहले से, लेकिन इसके फ़ायदे मुझे काफ़ी ज़्यादा मिल रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब रात हो गई है, मेरा जो hair care routine है वो भी हो चुका है। तो आज के इस ब्लॉग को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। I hope आप सभी को पसंद आया होगा और पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए thank you, bye, take care, good night.